साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है अधूरी भक्ति। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, पुरानी बात है, एक छोटे से गांव में एक साधु रहता था। वह साधु हर वक्त कान्हा जी के स्मरण में लगा रहता था। वह कान्हा जी के लिए रोज खीर चावल बनाता था और हर दिन उनके इंतज़ार में आस लगाए बैठे रहता था कि मेरे कान्हा कब आएंगे। लेकिन उस साधु की एक बुरी आदत भी थी। वो वहाँ गांव में रहने वाले नीची जाति के लोगों से दूर रहता था, उन्हें अपने आश्रम में नहीं आने देता था। साधु का मानना था, इससे मेरे कान्हा नाराज हो जाएंगे, वो तो स्वामी हैं, इन नीच छोटी जाति वालों के आश्रम में प्रवेश करने से वो मुझे दर्शन नहीं देंगे। इसीलिए वो साधु कभी भी किसी से ठीक से बात नहीं करता था। साधु के आश्रम से थोड़ी दूर एक कोढ़ी रहता था। वो कोढ़ी भी कान्हा जी का बहुत बड़ा भगत था। नित्य प्रतिदिन वो भगवान की उपासना करता था और हर वक्त कान्हा की भक्ति में डूबा रहता था। जब भी साधु कोढ़ी के घर से पास से गुजरता तो कोढ़ी को कहता, नीच, तुझ जैसे कोढ़ी से कान्हा जी क्या मिलने आएंगे, वो तो स्वामी हैं, तुझ जैसे के घर में क्यों आने लगे भला। और बोलते बोलते वो साधु आश्रम चले जाता। अब कुछ वर्ष यूं ही व्यतीत हो गए। अब साधु को लगने लगा कि कान्हा जी मुझे दर्शन क्यों नहीं दे रहे। अब तो साधु भगवान की मूर्ति के सामने रोने लगा और कहने लगा, प्रभु एक बार तो मुझे दर्शन दे दो, मैं प्रतिदिन आपके लिए खीर चावल बनाता हूँ, एक बार तो आकर भोग लगा लो प्रभु। और उदास होकर वो साधु कान्हा जी के चरणों में ही सो गया। साध संगत जी, दूसरे दिन एक गरीब दरिद्र छोटा सा बालक साधु के आश्रम आया। साधु उस समय कान्हा जी को भोग लगाने जा रहा था। उस बालक ने कहा, साधु महाराज, मुझे जोरों की भूख लगी है, मुझे कुछ खाने को दे दीजिए। अब उस बालक से इतना सुनते ही साधु गुस्से में तिल मिला गया। एक तो दरिद्र और दूसरा कान्हा की भक्ति में विघ्न। साधु ने आव देखा ना ताव, एक पत्थर उठाकर बच्चे को दे मारा। उस दरिद्र बच्चे के सर से खून बहने लगा। साधु ने कहा, भाग यहाँ से। बच्चा साधु के आश्रम से निकल गया और जाकर उस कोढ़ी के घर में चला गया। कोढ़ी ने उस बच्चे का रक्त साफ किया, पट्टी बांधी और उस भूखे बच्चे को भोजन दिया। बच्चा भोजन करके चला गया।
दूसरे दिन फिर वही दरिद्र बालक साधु के आश्रम आया। साधु ने फिर उसे मारा और भगा दिया। फिर वह कोढ़ी के घर में चला गया। कोढ़ी ने फिर उसको पट्टी बांधी और खाने को दिया। बच्चा खाना खाकर चला गया। वो बच्चा रोज आता, साधु उसे रोज मारता और वो कोढ़ी के पास चला जाता। अब एक दिन की बात है कि साधु स्नान के लिए जा रहा था। साधु को रास्ते पर वही कोढ़ी दिखा। साधु ने जब उस कोढ़ी को ध्यान से देखा तो साधु आश्चर्य से भर गया, क्योंकि उस कोढ़ी का कोढ़ गायब हो चुका था और वो बहुत ही सुंदर पुरुष बन चुका था। साधु ने कोढ़ी का नाम लेकर कहा, तुम ठीक कैसे हो गए? कोढ़ी ने कहा, मेरे कान्हा की मर्जी। पर साधु को रास नहीं आया। उसने मन ही मन फैसला किया कि पता तो लगाना ही पड़ेगा। अब इससे अगले दिन फिर वही दरिद्र बच्चा साधु के आश्रम आया। साधु ने फिर उसे मारा। बच्चा जाने लगा तो साधु उठ खड़ा हुआ और मन ही मन सोचने लगा कि मैं इस दरिद्र बच्चे को रोज मारता हूँ, ये रोज उस कोढ़ी के घर चला जाता है, आखिर चक्कर क्या है देखना पड़ेगा। साधु उस बच्चे के पीछे पीछे जाने लगता है। जैसे ही वह कोढ़ी की झोपड़ी में पहुंचता है, साधु की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। साध संगत जी, स्वयं तीनों लोकों के स्वामी कान्हा जी बांके बिहारी जी कोढ़ी के घर पर बैठे हैं और कोढ़ी उनकी चोट पर मलहम लगा रहा है और कान्हा जी भिक्षा में मांगी न जाने कितने दिनों की बासी रोटी को बड़े चाव से खा रहे हैं। साधु कान्हा जी के चरणों में गिर कर कहने लगा, मेरे कान्हा, मेरे स्वामी, मेरे आराध्य, अपने मुझ जैसे भगत को दर्शन नहीं दिए और इस नीच को दर्शन दे दिए। मुझसे क्या गलती हो गई प्रभु जो आप इस कोढ़ी की झोपड़ी में आ गए। भीख में मांगी बासी रोटी आपने खा ली और मैं आपके लिए नित्य प्रतिदिन खीर चावल बनाता हूँ, आप वो तो खाने नहीं आए। बोलो कान्हा, ऐसा क्यों? तब कान्हा जी ने कहा, हे साधु, मैं तो रोज़ तेरे पास खाना मांगने आता था, पर तू ही रोज़ मुझे पत्थर से मारकर भगा देता था। मुझे भूख लगती थी और मैं इतना भूखा होता था कि मैं इस मानव के घर चला आता था। वो जो मुझे प्यार से खिलाता है, मैं तो उसी के पास खाने चला आता हूँ। अब तू ही बता कि इसमें मेरी क्या गलती है। साधु कान्हा जी के पैर पकड़कर रोने लगता है और कहता है, प्रभु मुझसे गलती हो गई, मैं आपको पहचान नहीं पाया, मुझे माफ़ कर दीजिए। और फिर कहता है, तीनों लोकों के स्वामी, गरीब भिखारी दरिद्र बच्चा बनकर आप मेरे आश्रम क्यों आते थे? मैं तो आपको दरिद्र समझकर मारता था, क्योंकि मेरे कान्हा तो स्वामी है, वो दरिद्र कैसे हो सकते हैं? कान्हा जी ने कहा, हे साधु, तुझे किसने कह दिया कि मैं केवल महलों में रहता हूँ? तुझे किसने कहा कि मैं सिर्फ छप्पन भोग खाता हूँ? तुझे किसने कहा कि मैं नंगे पैर नहीं आता? और तुझे किसने कहा कि मैं दरिद्र नहीं? हे साधु, ये समस्त चराचर मैं ही हूँ, धरती आकाश पृथ्वी सब मैं ही हूँ।
मैं ही हूँ महलों का स्वामी तो मैं ही हूँ झोपड़ी का दरिद्र भिखारी। मैं ही हूँ जो प्यार और सच्ची श्रद्धा से खिलाने पर बासी रोटी खा लेता हूँ और स्वार्थ से खिलाने पर छप्पन भोग को भी नहीं छूता। मैं हर जीव में बसा हूँ, तू मुझे अमीर गरीब में ढूंढता है। तुझसे अच्छा तो ये कोढ़ी है जो सिर्फ एक ही बात जानता है कि ईश्वर हर किसी में निवास करते हैं, ना कि धनवान में। कान्हा कहने लगे, तूने मेरी भक्ति तो की पर अधूरी की। और कान्हा अंतर्ध्यान हो जाते हैं। साधु उनके चरण पकड़कर फूट फूट कर रोने लगता है और कहता है कि जिसका एक पल पाने के लिए लोग जन्मों जन्म तप करते हैं, वो भगवान मेरी कुटिया में भीख मांगने आते थे और मैं मूर्ख दरिद्र संपन्न देखता था। और फिर वो साधु कोढ़ी के पैर पकड़ लेता है और कहता है कि मैंने तो सारी ज़िंदगी अधूरी भक्ति की, आप मुझे सच्ची भक्ति के पथ पर ले आइए, मुझे अपना शिष्य बना लीजिए। कोढ़ी साधु को गले लगा लेता है। साध संगत जी, ईश्वर ये निरंकार दातार कण कण में है। वो भिखारी भी जो आपकी चौखट पर आता है ना, वो भी ईश्वर की मर्जी है, क्योंकि किसी ने कहा है वो भीख लेने नहीं बस दुआ देने भी आता है और हमारी परीक्षा लेने भी। अब ज़रा सोचिए कि परीक्षा पास किए बिना तो स्कूल का अध्यापक भी हमें अगली क्लास में जाने नहीं देता, तो भगवान हमारी परीक्षा लिए बिना हमें अपना दर्शन और भक्ति कैसे देंगे। इसीलिए भगवान को आप हर जगह मानिए। भगवान तो इस सृष्टि के कण कण में है, हर एक इंसान में ईश्वर का रूप है, इसीलिए हर किसी से प्यार करिए। अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना धन निरंकार।